Welcome to AcadHub बच्चों। आज हम पढ़ेंगे Baal Mahabharat का चैप्टर 18 भीम और हनुमान। पिछले चैप्टर था, आपने पढ़ा था कि उनको वनवास हो गया था और वो चले गए थे। अब पढ़ते हैं आगे। सुहावना मौसम था। द्रौपदी आश्रम के बाहर खड़ी थी। इतने में एक सुंदर फूल हवा में उड़ता हुआ उसके पास आ गिरा। द्रौपदी ने उसे उठा लिया और भीमसेन के पास जाकर बोली, क्या तुम ऐसे ही कुछ और फूल ला सकोगे? ये कहती हुई द्रौपदी हाथ में फूल लिए युधिष्ठिर के पास दौड़ी गई। अब उन्होंने आश्रम में मतलब वन में जाके आश्रम बना लिया था और वहाँ पर द्रौपदी आश्रम के बाहर खड़ी थी। बड़ी सुंदर सी हवा चल रही थी और इतने में एक सुंदर सा फूल आके गिरता है और उसे वो बड़ा पसंद आता है। तो वो उठाती है और भीम के पास जाती है और कहती है, क्या तुम मुझे ऐसे और फूल ला के दे सकते हो? और ये कह के वो अंदर चली गई युधिष्ठिर को दिखाने के लिए। द्रौपदी की इच्छा पूरी करने के लिए भीमसेन उस फूल की तलाश में निकल पड़ा। अब भीमसेन ने सोचा कि चलो ठीक है, द्रौपदी की इच्छा है तो मैं ऐसे फूल और ढूंढ के लेके आता हूँ, और वो चल दिया। चलते चलते वो पहाड़ की घाटी में जा पहुंचा, जहां केले के पेड़ों का एक विशाल बाग लगा हुआ था। बगीचे के बीच एक बड़ा भारी बंदर रास्ता रोके लेटा हुआ था। बंदर ने भीम की तरफ देखकर कहा, मैं कुछ अस्वस्थ हूँ, इसीलिए लेटा हुआ हूँ। अस्वस्थ मतलब मैं बीमार हूँ कुछ, इसीलिए लेटा हूँ। ज़रा आंख लगी थी तो तुमने आकर नींद खराब कर दी, मुझे क्यों जगाया तुमने? अब वो जब फूल ढूंढने के लिए जाते हैं ना, तो पहाड़ों के बीच में जो जगह बन जाती है ना, उसे बोलते हैं घाटी। वो वहाँ पहुँच जाते हैं और वहाँ पे केले के पेड़ों का बहुत बड़ा सा विशाल बगीचा था, मतलब जहाँ बहुत सारे केले के पेड़ थे। वहाँ जाते हैं तो वहाँ उन्हें एक बहुत बड़ा बंदर मिलता है जो बीच रास्ते में लेटा हुआ था। बंदर ने भीम को देख के कहा कि देखो मैं बीमार हूँ इसलिए यहाँ लेटा था और बिल्कुल अभी आँख लगी थी और तुमने मुझे उठा दिया और तुमने मेरी नींद खराब कर दी, क्यों जगाया मुझे? एक बंदर के इस प्रकार मानव जैसा उपदेश देने पर भीमसेन को बड़ा क्रोध आया। उन्हें बड़ा गुस्सा आया, बंदर होकर कैसे बोल रहा है ये? वो बोला, जानते हो मैं कौन हूँ? कुरुवंश का वीर कुंती का बेटा हूँ। मुझे रोको मत, मेरे रास्ते से हट जाओ और मुझे आगे जाने दो। वो कहता है, तुम्हें कुछ पता भी है तुम किसे रोक रहे हो? मैं भीम हूँ, कुंती पुत्र हूँ और कुरुवंश का राजकुमार हूँ। मुझे मेरे रास्ते से हटो और मुझे जाने दो। बंदर बोला, देखो भाई, मैं बूढ़ा हूँ, कठिनाई से उठ बैठ सकता हूँ। ठीक है, यदि तुम्हें आगे बढ़ना ही है तो मुझे लांग कर चले जाओ। वो बंदर कहता है, देखो भाई, मैं तो बहुत बूढ़ा हूँ, बड़ी मुश्किल से उठता बैठता हूँ, तो अगर तुम्हें आगे जाना तो काम करो, मुझसे लांग के चले जाओ, मेरे मतलब मेरे ऊपर से कूद के चले जाओ। भीमसेन ने कहा, किसी जानवर को लांगना अनुचित कहा गया है, इसी से मैं रुक गया, नहीं तो मैं कभी का तुम्हें एक ही छलांग में लांग कर चला गया होता।
भीम कहते हैं कि किसी जानवर को लांगना अनुचित मतलब कि ठीक नहीं माना जाता, बस मैं इसीलिए रुका हुआ हूँ, वरना मैं तो कब का चला गया होता। बंदर ने कहा, भाई, मुझे जरा बताना कि वो हनुमान कौन था जो समुद्र को लांग गया था? अब वो बंदर उनसे पूछता है भीमसेन से कि भाई, वो वो वाला बंदर कौन था जो समुद्र को लांग गया था? मतलब वो किसकी बात कर रहे थे? हनुमान जी की। भीमसेन जरा कड़क कर बोला, गुस्से में तेज आवाज़ से, क्या कहा? तुम महावीर हनुमान को नहीं जानते? उठकर रास्ता दे दो, नाहक मृत्यु को न्योता मत दो। मतलब बेकार में तुम क्यों अपनी आफत बुला रहे हो कि मैंने इधर उधर एक हाथ मार दिया तो हो जाएगा तुम्हारा, और तुम बताओ हनुमान जी को नहीं जानते, तुम हट जाओ बस रास्ते में से। बंदर बड़े करुण स्वर में बोला, हे वीर, शांत हो जाओ, इतना क्रोध न करो। यदि मुझे लांगना तुम्हें अनुचित लगता है तो मेरी इस पूंछ को हटाकर एक और कर दो और चले जाओ। अब वो बंदर जो था वो कहता है कि देखो वीर, गुस्सा मत करो, शांत हो जाओ। अगर तुम्हें मेरे ऊपर से जाना ठीक नहीं लग रहा तो ये मेरी पूंछ है ना, तुम इसे उठा के थोड़ा साइड कर दो और यहाँ से निकल जाओ रास्ता बना के। भीमसेन ने बंदर की पूंछ एक हाथ से पकड़ ली, लेकिन आश्चर्य, भीम ने पूंछ पकड़ तो ली पर वो उससे जरा भी नहीं हिली। उठने की तो कौन ही कहे। अब भीम ने क्या सोचा था, एक हाथ में ये उठा के पूरे बंदर को फेंक दूँगा, लेकिन जब उसने पूंछ पकड़ी तो वो पूंछ उठने की तो बात किया, वो तो उससे हिली भी नहीं, जरा सी भी। अब उसे बड़ा ताज्जुब होने लगा कि ये क्या बात हुई। उसने दोनों हाथों से पूंछ पकड़कर खूब ज़ोर लगाया, किंतु पूंछ वैसी की वैसी ही धरी रही। भाई उन्होंने पूरी दम लगा दी कि ये कैसे हटे, लेकिन वो पूंछ तो बिल्कुल हिली भी नहीं। भीम बड़ा लज्जित हुआ। क्यों? क्योंकि थोड़ी देर पहले बता रहा था ना कि मैं तो कुरुवंश का राजकुमार हूँ, मैं तो इतना वीर हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। अब उन्हें बड़ा बेइज्जती फील हुई कि बताओ मैं तो इसकी पूंछ हिला भी नहीं पाया, हटाने की तो बात अलग है। उसका गर्व चूर हो गया। जो प्राउड था ना उसे अपने ऊपर घमंड हो रहा था अपने बाजुओं की शक्ति पे कि हाँ मेरे अंदर बहुत ताकत है, वो खत्म हो गया। उसे बड़ा विस्मय होने लगा कि मुझसे अधिक ताकतवर ये कौन है। अब उसे ये जानना था कि ये है कौन। भीम के मन में बलिष्ठों के लिए बड़ी श्रद्धा थी, मतलब जो ताकतवर होते थे ना वो उनको बहुत रिस्पेक्ट करता था। तो वो नम्र हो गया और वो बोला, मुझे क्षमा करें, आप कौन हैं? हनुमान ने कहा, हे पांडुवीर, मैं ही हनुमान हूँ। तो वो कौन थे? वो हनुमान थे जो उन्हें दर्शन देने आए थे। वानर श्रेष्ठ, मुझसे बढ़कर भाग्यवान और कौन होगा जो मुझे आपके दर्शन प्राप्त हुए। अब भीम उनके आगे हाथ जोड़ के कहते हैं कि भाई आप बहुत वानर श्रेष्ठ, मतलब वानर श्रेष्ठ मतलब सारे वानरों में जो सबसे श्रेष्ठ है, सारे बंदरों में जो सबसे महान कौन है? हनुमान। तो मुझसे बढ़कर भाग्यवान, सबसे ज़्यादा लकी तो मैं हूँ क्योंकि आपने मुझे दर्शन दिए हैं। कहकर भीमसेन ने हनुमान को दंडवत प्रणाम किया। दंडवत मतलब बिल्कुल लेट के प्रणाम करते हैं ना पैरों में, वो।
मारुति ने आशीर्वाद देते हुए कहा, मारुति हनुमान का दूसरा नाम है, मारुति नंदन हनुमान जी का दूसरा नाम है। भीम, युद्ध के समय तुम्हारे भाई अर्जुन के रथ पर उड़ने वाली ध्वजा पर मैं विद्यमान रहूँगा। तो वो उनको बोलते हैं कि भीम, जब युद्ध होगा ना तुम्हारा कौरवों से तो तुम्हारे भाई की जो रथ होता है ना, रथ देखा होगा आपने, उसके ध्वजा मतलब कि उसके ऊपर जो झंडा होगा, मैं उस पर विद्यमान रहूँगा, उस झंडे पे मैं रहूँगा, विजय तुम्हारी ही होगी और तुम विजयी होगे। इसके बाद हनुमान ने भीमसेन को पास के झरने में खिले हुए सुगंधित फूल दिखाए। जो फूल उनके पास पहुँचा था ना उड़ के, वो उन्होंने दिखा दिए कि देखो वो तुम्हें वहाँ मिलेंगे। फूलों को देखते ही भीमसेन को द्रौपदी का स्मरण हो आया। उसने जल्दी से फूल तोड़े और वेग से आश्रम की ओर लौट गया। वेग मतलब तेज़ी के साथ आश्रम की ओर चला गया। तो ये भीम और हनुमान का चैप्टर यहाँ खत्म होता है और अगला चैप्टर है द्वेष करने वाले का जी नहीं भरता। तो ये हम पढ़ेंगे, ये हम देखेंगे अगली वीडियो में। अगर आपको ये अच्छा लगा हो, ये कहानी समझ में आ रही हो महाभारत, तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले चैप्टर में, तब तक के लिए बाय।